हेलो दोस्तों तो आज मैंने बनाई है आलू बैगन की मसालेदार यम्मी यम्मी सब्जी आप देखिए कितनी स्वादिष्ट सब्जी बनी है यह देखिए मजेदार सब्जी है यह मैंने बैगन और आलू एकी साथ काट लिए काले वाले बैगन है और यह दर मसाले काटे हुए है टमाटर प्याच लेसन मिर्ची और यह दर हो गया हमारा तेल गर्म लोए की कड़ाई में सब्जी बहुती स्वादिष्ट बनती है यह डाल देंगे थोड़ी सी जीरा अजमाइन अब डालेंगे श्याज प्याच को अच्छे से भूनेंगे अब टमाटर डालते हैं इनको भी अच्छे से भून लेंगे पैग नालू की मसाले दार सब्जी बहुती जादा स्वादिष्ट बनती है आप एक बार मेरे तवीजे से बना करके देती है आनन्द आ जाएगा खाने में नमक डाल देंगे बनिया पाउडर नेची हल्डी पाउडर डालेंगे अब इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे और बढ़िगा तरीजे से पका लेंगे इसको एक दम चटपटी सब्गी बनाएंगे अब डाल देते हैं लेशन का पेस्ट यह देखिए हमारा मसाला तेल छोड़ने लगा है अब बैगन डाल देंगे इसमार और इसको पनत मनट पे लिए ऐसा ही चलाते रहेंगे यह देखिए कितना प्यारा कलर है सब्गी का थोड़ा सा डालेंगे पानी थोड़ा सा फिर से चलाएंगे इसको अब ढग देंगे इसको दस मिनट में सबजी बनकर की तैयार हो जाएगी यह देखिए हमारी सबजी बनगी अब कसूरी मेथी डाल देंगे इसमें थोड़ी सी हरा धनिया डालेंगे और हमारी सबजी बनकर की तैयार है दोस्तों आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी यह देखिए मसाले दार एक तम से चटपटी सब्जी बन करके त्यार होगी है धन्ड़